Hello everyone, welcome back to online study zone. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं bihar current affairs का सेट नंबर टेन और आशा करते हैं कि इससे पहले वाले आपने एक से लेकर के नौ सेट तक के सारे वीडियो को देख लिए होंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में आपको कुछ क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और उसके एंड में हम लोग एमसीक्यू भी लगाएंगे ताकि आपका रिवीजन्स भी होता रहे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न ये है कि बिहार बजट बाईस तेईस के कुल व्यय का कितना प्रतिशत विकासात्मक व्यय को आवंटित है? यानी जो बिहार बजट बाईस तेईस है इसमें कुल व्यय का कितना प्रतिशत विकासात्मक व्यय को आवंटित किया गया? तो सड़सठ दशमलव तीन सात प्रतिशत, सड़सठ दशमलव तीन सात प्रतिशत, ये चीज़ याद रखिएगा। ठीक है, इसके बाद अगला क्या क्वेश्चन है कि प्रथम चरण में किन जिलों में मेगा स्किल सेंटर स्थापित किए जाएंगे? मेगा स्किल सेंटर स्थापित किए जाएंगे प्रथम चरणों में कितने जिलों में? तो तीन जिलों में। और वो कौन-कौन है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पटना, नालंदा और दरभंगा। पटना, नालंदा और दरभंगा, इन तीन जिलों में प्रथम चरणों में मेगा स्किल सेंटर स्थापित किए जाएंगे। ठीक है, पटना मेट्रो रेल के लिए आवंटित जो राशि है या फिर उपबंधित राशि है वो कितना करोड़ है? बजट की बात कर रहे हैं तो एक सौ पचास करोड़ यानी डेढ़ सौ करोड़ इस पर उपबंधित किया गया पटना रेल, पटना जो मेट्रो रेल है इसके लिए। ठीक है, साथ साथ दो और याद रखिए, जैसे स्मार्ट सिटी मिशन की बात करें तो इसमें छः सौ बीस करोड़ स्मार्ट सिटी मिशन के लिए और बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के लिए सात सौ करोड़। तो ये दो और इम्पॉर्टेंट हो जाता है, राइट। यहाँ पे एक प्रश्न देख रहे हैं कि ब्याज मुक्त जो लोन है, यानी कि बजट में बात कही गई है कि कितने रुपए तक अगर आप लोन लेते हैं तो ब्याज मुक्त लोन मिलेगा एक लाख करोड़। ठीक है, एक लाख करोड़, ये चीज़ याद रखना। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न बनता है कि गंगाजल उदय योजना, गंगाजल उदय योजना इसकी शुरुआत की गई है छः अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को। छः अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को सीएम जो कि नीतीश कुमार जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या है? तो राजगीर, गया, बोधगया और नवादा के लोगों को शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराना, मुहैया कराना इस योजना का मेन उद्देश्य था। ठीक है, तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं, एक से लेकर के दस सेट तक का सारा पीडीएफ हमने Paid Course में डाल दिया। रिपब्लिक डे सेल के अंतर्गत आपको हमारे सभी कोर्स पे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है। तो अगर आप ज्वाइन नहीं किए तो अड़सठवीं Bpsc का कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आपको अब तक के हमारे जितने भी नोट्स हैं अलग-अलग सब्जेक्ट्स के अलग-अलग टॉपिक वाइज सब कुछ आप डाउनलोड कर सकते हैं और प्रिंट आउट करा सकते हैं। तो जल्दी से जाइए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद लॉगिन करके स्टोर सेक्शन में जा करके आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपये में। तो चलिए इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न बनता है कि मखाना महोत्सव दो हज़ार बाईस कहाँ मनाया गया था? मखाना महोत्सव दो हज़ार बाईस मनाया गया था पटना के अंतर्गत, पटना में मनाया गया था। और ये चीज़ देखिए ध्यान रखें कि ज्ञान भवन में, पटना के ज्ञान भवन में इसको मनाया गया है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि best plus app, best plus app का संबंध किससे है?
बेस्ट प्लस ऐप का संबंध सरकारी विद्यालयों की निगरानी के लिए, सरकारी विद्यालयों के निगरानी के लिए इसको स्टार्ट किया गया था best plus app, right. Next one की मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना और महिला उद्यमी योजना का कि जो पात्र होंगे वो कौन लोग होंगे? तो इसके पात्र होंगे 18 से लेकर के 50 वर्ष के सभी जो लोग हैं वो पात्र होंगे। और इसके अंतर्गत ध्यान रखिएगा कि जो भी ऋण दिया जाएगा वो किस लिए, तो स्वरोजगार और स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए इस योजना को स्टार्ट किया गया। 10 लाख रुपए तक का लोन आपको मिल सकता है, ठीक है। इसके बाद अगला है कि हवाई ईंधन के आपूर्ति का काम किस जिले में चल रहा है? हवाई ईंधन के आपूर्ति का जो काम है वो बेगूसराय में चल रहा है, बेगूसराय में, इसको याद रखिएगा। साथ साथ बेगूसराय से संबंधित एक प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं कि नीति आयोग के डेल्टा रैंकिंग, नीति आयोग के डेल्टा रैंकिंग में बिहार का जिला स्वास्थ्य क्षेत्र में जो कि प्रथम स्थान पर रहा वो है बेगूसराय। यहाँ पे एक प्रश्न और है कि बाल सहायता योजना में आर्थिक सहायता कितनी दी जाएगी? तो बाल सहायता योजना में प्रति माह पंद्रह सौ रुपये का जो कि आर्थिक सहायता देने की बात कही गई थी। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि टाइगर सफारी का शुभारंभ कहाँ पर किया गया? टाइगर सफारी का शुभारंभ किया गया है एक नवंबर 2022 से, एक नवंबर 2022 से, जो कि बिहार का एकमात्र टाइगर रिजर्व है उसके अंतर्गत ये स्टार्ट किया गया एक नवंबर 2022 से टाइगर सफारी। क्लियर, आगे देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स के नवीनतम आंकड़ों नौ उन्नीस अक्टूबर 2022 के मुताबिक बिहार का सबसे वायु प्रदूषित वाला जिला कौन सा है? सबसे वायु प्रदूषित वाला जिला हो गया पूर्णिया, और पूर्णिया के सभी पंचायतों में पुस्तकालय लगाया गया, आपको पता होगा, इसके बारे में मैंने बताया था। अगला है कि घर तक फाइबर योजना, घर तक फाइबर योजना 2020 के तहत कितने गांवों को इंटरनेट से जोड़ने की सुविधा है? कितने गांवों को इंटरनेट से जोड़ने की सुविधा है? तो पैंतालीस हज़ार नौ सौ पैंतालीस, पैंतालीस हज़ार नौ सौ पैंतालीस काफ़ी आसानी से याद हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे ध्यान रखिए कि इस योजना की शुरुआत 21 सितंबर 2021 को की गई थी। यहाँ पे देखिए पैंतालीस नौ सौ पैंतालीस, ठीक है, पैंतालीस नौ सौ पैंतालीस, स्टार्टिंग में पैंतालीस, लास्ट में पैंतालीस। यहाँ पे इसकी शुरुआत भी 21, लास्ट में भी 21, 21 सितंबर 2021, ठीक है। किसके द्वारा? तो प्रधानमंत्री मोदी द्वारा, और ये बिहार से स्टार्ट किया गया था। क्लियर। अगला सवाल बनता है कि बिहार के निर्यात को 20 गुना बढ़ाकर देश के कुल निर्यात का 10% करने का लक्ष्य कब तक रखा गया? तो ये 2025 तक का लक्ष्य रखा गया, 2025 तक का। फिर से क्वेश्चन समझ लीजिएगा कि बिहार के निर्यात को 20 गुना बढ़ाकर देश के कुल निर्यात का 10% करने का लक्ष्य 2025 तक। और 2025 के अंतर्गत और यहाँ पे तीन लक्ष्य हैं, इसको भी याद रखिए कि बिहार सरकार ने टीबी को पूरी तरह से ख़त्म करने का लक्ष्य भी 2025 तक रखा है। हर खेत पा-, जो पानी है, हर खेत सिंचाई का पानी, इसका लक्ष्य भी 2025 तक, और हर घर में प्रीपेड मीटर लगाने का लक्ष्य मार्च 2025 तक रखा गया बिहार सरकार के द्वारा।
इसके बाद अगला है कि सुविधा ऐप का संबंध किससे? सुविधा ऐप ऊर्जा विभाग के द्वारा लॉन्च किया गया था और इसमें क्या है कि बिजली से जुड़ी सभी समस्याओं का घर बैठे समाधान हेतु इसको लॉन्च किया गया सुविधा ऐप, ठीक है। दृष्टि ऐप का संबंध जल संसाधन विभाग के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, दृष्टि ऐप। तो ये सभी आपको याद रखना है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अब चलिए हम लोग बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के बारे में, तो शुरू करते हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या कह रहा है कि किसे मैथिली भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? बताइए, मैथिली भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किसे किया गया? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, यानी कि जगदीश प्रसाद मंडल। जगदीश प्रसाद मंडल ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, ठीक है। सी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर बन जाता है। यहाँ पे आप जो रचित राज देख रहे हैं, रचित राज का संबंध किससे था, तो मैं आपको बता दूं कि बिहार के पहले ट्रांसजेंडर कांस्टेबल ये बने थे रचित राज, इनको याद रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर गेस करिए कि बिहार बजट 22-23 के अनुसार कितने शहरों को मॉडल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा? कितने शहरों को मॉडल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा? इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है? तो सही आंसर अगर आपने ऑप्शन बी को टिक किया है तो ये गलत जवाब होगा। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, छः शहरों को मॉडल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा। और यहाँ पे जो सात आप देख रहे हैं, बिहार बजट में सात औद्योगिक पार्क बनाने की बात कही गई थी, तो इसलिए यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। अगला प्रश्न नेक्स्ट वन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो यहाँ पे ऑप्शंस को पढ़िए और बताइए कि राइट आंसर क्या बनेगा। तो पहला पॉइंट्स कह रहा है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 जगदीश प्रसाद मंडल को दिया गया, ऊपर में हमने देख चुका था, तो ये बिल्कुल सही है। इनका संबंध जो कि सीतामढ़ी जिले से, ये पॉइंट गलत होगा क्योंकि जगदीश प्रसाद मंडल का संबंध जो है वो मधुबनी जिले से, ठीक है, मधुबनी जिले से है, तो ये याद रखिए। तो ये पॉइंट तो हमारा गलत हो जाता है। थर्ड पॉइंट है, यह सामान इनके उपन्यास पंगु के लिए दिया गया है, तो ये बिल्कुल सही है। यानी फर्स्ट और थर्ड सही जब हो रहा है तो यहाँ पे कहेंगे कि एक से अधिक सही आंसर होगा, यानी ऑप्शन हम ई को टिक करेंगे, ठीक है, ऑप्शन ई बिल्कुल सही आंसर बन जाता है। अगला प्रश्न है कि स्वच्छता ऐप किसके लिए लॉन्च किया गया? स्वच्छता ऐप जो है वो किसके लिए लॉन्च किया गया? गेस करिए स्वच्छता ऐप को किसके लिए लॉन्च किया गया। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा स्वच्छता ऐप का संबंध होगा, ये देखिए लॉन्च किया गया पटना नगर निगम के द्वारा, पटना नगर निगम के द्वारा निःशुल्क पार्किंग सुविधा उपलब्ध कराने के लिए, निःशुल्क पार्किंग सुविधा उपलब्ध कराने के लिए, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। इसके बाद अगला प्रश्न है कि मंजूषा चित्रकला को हाल ही में जीआई टैग किस जिले में दिया गया? मंजूषा चित्रकला को हाल ही में जीआई टैग किस जिले में दिया गया?
क्या बनेगा राइट आंसर? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन ई, मंजूषा चित्रकला को जीआई टैग मिला है भागलपुर में, ठीक है, भागलपुर यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा। और भागलपुर से संबंधित और भी हमने बात किया था, जैसे भागलपुर में भागलपुरी सिल्क को जीआई टैग है, जर्दालू आम, कतरनी चावल, इन सभी को भी जीआई टैग ऑलरेडी मिल चुका है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय पैरा तैराक शम्स आलम, शम्स आलम का चयन national best sports person award के लिए किया गया, इनका संबंध किस जिले से है? शम्स आलम का संबंध किस जिले से है बताइए। शम्स आलम का संबंध किस जिले से है? तो right answer will be option D, Madhubani जिले से इनका संबंध हो जाता है, मधुबनी जिले से। जगदीश प्रसाद मंडल भी मधुबनी जिले से थे। और, और यहाँ पे हम एक चीज़ और आपको बता दें कि जो हाल ही में खादी ब्रांड एम्बेसडर बनी है मैथिली ठाकुर, इनका संबंध भी मधुबनी से है, ठीक है ना। अगला है कि खगड़िया के आ, जो कि मालबा घाट है, एक्चुअली मालबा घाट नहीं मालपा घाट होगा यहाँ पे, मालपा घाट, ठीक है, मालपा घाट और रोहिया के बीच बागमती नदी पर बन रहे सेतु का निर्माण शुरू किया गया, जिसकी लंबाई कितनी होगी? जिसकी लंबाई कितनी होगी? मालपा घाट, मालपा घाट। तो यहाँ पे सही आंसर हमारा बन जाएगा 345 मीटर, ठीक है, 345 मीटर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न हमारा बनता है कि किस जिले में जो कि गिरही डैम, किस जिले के गिरही डैम को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जा रहा है? किस जिले के गिरही डैम को पर्यटक के रूप में विकसित किया जा रहा है? क्या बनेगा राइट आंसर? गेस करिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज की इस वीडियो का लाइक्स का हम एम रखते हैं 345 लाइक्स। 345 लाइक अगर आप करोगे तो हम लोग मास्टर वीडियो बनाएंगे, अदरवाइज मास्टर वीडियो नहीं आएगा। चलिए इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा हो जाता है ऑप्शन ई होगा, क्योंकि गिरही डैम जो है वो जमुई में देखने को मिलेगा। यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, ठीक है, ऑप्शन ई को टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। और ये जो गिरही डैम है उसका संबंध किस नदी पर है? तो क्यूल नदी पर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 है, बिहार के वाल्मीकि नगर में किस वर्ष तक अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर जो कि बनकर यहाँ पे तैयार करने की बात की जा रही है, बंद करने की नहीं, बनकर, ठीक है, बनकर तैयार हो जाएगा, बनकर तैयार हो जाएगा, बन करके तैयार हो जाएगा किस वर्ष तक? राइट आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन बी, ठीक है, 2023 तक। 2023 यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद शिक्षा पुरस्कार 2021 के लिए चयनित डॉक्टर शंकरनाथ झा, डॉक्टर शंकरनाथ झा का संबंध किस जिले से? डॉक्टर शंकरनाथ झा का संबंध किस जिले से है? तो राइट आंसर will be राइट आंसर will be कहा क्या हो जाएगा? जमुई। ठीक है, जमुई यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। डॉक्टर शंकर नाथ झा का संबंध जमुई से है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन गेस करिए। नेक्स्ट है कि बिहार में मनरेगा कार्यों में महिलाओं की भागीदारी कितने प्रतिशत है? मनरेगा कार्यों में महिलाओं की प्रतिशत है जो कितनी है, महिलाओं की भागीदारी कितनी प्रतिशत है? तो 54 प्रतिशत, 54 प्रतिशत option C will be right answer. अगला प्रश्न कि बिहार शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? बताइए कि बिहार शिक्षा दिवस कब मनाते हैं? बिहार शिक्षा दिवस हो या फिर भारत शिक्षा दिवस हो, दोनों एक ही तारीख को मनाते हैं, ग्यारह नवंबर, ग्यारह नवंबर ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि साराभाई हॉनरेरी अवार्ड 2021 किसे मिला? साराभाई हॉनरेरी अवार्ड 2021 किसे दिया गया है? तो ये पुरस्कार मिला है आनंद कुमार को। ठीक है, आनंद कुमार यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स कि आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप लोगों को वीडियो कैसा लगा अपनी राय ज़रूर दीजिए। अगर वीडियो में कोई शिकायत हो तो ज़रूर आप नीचे कमेंट्स करके बताया करिए, कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए तो वो भी कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी लोग सिर्फ और सिर्फ वीडियो देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं कर रखे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप ही का चैनल है, आप ही लोगों के लिए यहाँ पे वर्क किया जा रहा है ताकि आप लोग अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर सकें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हम लोग किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.